नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बैंजो का टोटल वायरिंग किस तरह से होता है इसके बारे में जानकारी लेंगे। टोटल वायरिंग यानी बैंजो का जो पिकअप है, बटन है और ये जैक सॉकेट है, इसके अंदर का वायरिंग ये हम देखेंगे कि किस तरह होता है। हालांकि हमने पिकअप कैसे लगाया जाता है इसके बारे में एक वीडियो अपलोड की थी और प्रैक्टिकली आपको दिखाया था कि पिकअप किस तरह लगाया जाता है, लेकिन वीडियो के माध्यम से वो सही तरीके से वीडियो में दिख नहीं पाता है। तो यहाँ पे हम आपको diagram की मदद से यहाँ पे दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे भी खोल के देखेंगे कि किस तरह से इसके अंदर वायरिंग होता है। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि ये पिकअप के लिए जो होल गिराया है, जैक सॉकेट के लिए जो होल गिरा है और ये बटन के लिए जो होल गिरा है, इसके अंदर से सब वायरिंग हुआ है। तो यहाँ पे समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि कौन सी वायर कहाँ पे लगी है, इसलिए अब इस वीडियो में हम आपको diagram की मदद से ये सब वायरिंग बताएंगे कि किस तरह करना है, ताकि आपको आसानी से समझ आ सके।
तो दोस्तों, बैंजो की वायरिंग के लिए सबसे पहले आपको जरूरत पड़ेगी एक अच्छे क्वालिटी पिकअप की, जिसकी साउंड क्वालिटी अच्छी हो, साथ ही जो humming ना करता हो। तो इस तरह के क्वालिटी पिकअप खरीदने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, हमारे पास ये अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो नीचे से वायर निकला हुआ है, इसमें से दो वायर निकाले हैं, एक ओपन वाला वायर है, एक खुला वायर है एक, और एक वाइट वायर है। तो ये खुला वायर जो है वो हर पिकअप में आपको दिखाई देगा, और ये वाइट वायर की जगह पे आपको ग्रीन, रेड, ब्लू कौन सा भी कलर हो सकता है, उसका कोई इश्यू नहीं है। तो ये हो गया पिकअप, और उसके बाद आपको लगेगा एक जैक सॉकेट, और तीसरी चीज आपको लगेगी एक वॉल्यूम कंट्रोल। ये वॉल्यूम कंट्रोल आपको कैप के साथ लेना है, और ये ध्यान रखना है कि इस वॉल्यूम कंट्रोल के नीचे टेन के लिखा हुआ होना चाहिए, क्योंकि टेन के वॉल्यूम कंट्रोल सिंगल पिकअप की वायरिंग में सही से काम करता है। इसके बाद ट्वेंटी टू के, हंड्रेड के इस तरह के भी मिलते हैं, लेकिन वो सिंगल पिकअप वायरिंग में सही से वर्क नहीं करेंगे। तो आपको टेन के का ही वॉल्यूम कंट्रोल कैप के साथ लेना है। तो ये हो गई मेन चीजें, और इसके साथ आपको लगेगा एक शोल्डर और एक शोल्डरिंग वायर। तो चलिए अब diagram की मदद से हम देखेंगे कि इन इस सबका वायरिंग हमें किस तरह से करना है।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है पिकअप और ये जैक सॉकेट और ये वॉल्यूम कंट्रोल। जैसे कि हमने आपको दिखाया था कि पिकअप से एक मेन वायर आती है जिसमें से दो वायर निकलते हैं, एक खुला वायर होता है, खुला वायर, ठीक है ना। तो ये खुला वायर जो होता है वो आपको जैक सॉकेट के निचले हिस्से में शोल्डिंग करना है। जैक सॉकेट का निचला हिस्सा यानी ये आपको यहाँ पे दिखाते हैं, ये जैक सॉकेट है ना, तो ये होल के जो बाजू में है वो निचला हिस्सा, और ऊपर में दो पिन दिए हुए हैं, वो ये वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे शोल्डर करना है आपको, और यहाँ पे शोल्डरिंग होने के बाद यहाँ पे आपको और एक इस, इस तरह वायर लेना है और उस वायर को आपको वॉल्यूम कंट्रोल के पहले वाले पिन में शोल्डर करना है। पहला वाला पिन यानी जो जिस पे आप वॉल्यूम कंट्रोल को देखेंगे तो जहाँ पे एक थोड़ा सा गड्ढा बना के दिया जाता है, देखिए यहाँ पे दिख रहा है, ये जो गड्ढा होता है ना यहाँ पे, इसमें जो पहला पिन है यहाँ पे शोल्डर करना है, ठीक है। यहाँ पे शोल्डर करना है आपको जहाँ पे ये गड्ढा है। तो यहाँ पे शोल्डर होने के बाद फिर उसी वायर को यहाँ पे भी शोल्डर करना है, ठीक है। और यहाँ पे शोल्डरिंग होने के बाद ये जाएगा बैंजो की जो लास्ट वाली ट्यूनिंग की होती है स्वरमंडल की, इसमें आर्थिंग के लिए जाएगा, ठीक है। ये खुला वायर हो गया, ऐसा ऐसा कर देंगे मतलब आपको समझ में आएगा कि ये खुला वाला वायर है। अब हम पिकअप का जो दूसरा वायर होता है, जो कि अभी हमने आपको पिकअप पे दिखा था वाइट वायर था वो वाला, उसको हमें जैक सॉकेट के ये जो ऊपर के दो पिन होते हैं ना, इस दोनों पिनों में शोल्ड करना है इसको, यहाँ दोनों पिन में इसमें शोल्डिंग मारना है। फिर इसके बाद यहाँ पे और एक वायर लेके ये जाएगा वॉल्यूम कंट्रोल के, यहाँ पे शोल्डिंग होगा। तो ये है बैंजो का परफेक्ट वायरिंग। अब वायरिंग करते टाइम आपको क्या ध्यान देना है कि ये जो वायरिंग हमने आपको बाहर से दिखा है, यहाँ से यहाँ शोल्डिंग आपको बैंजो के जो होल गिरा है उस होल के नीचे से पहले वायर लेना है और बाद में शोल्डिंग करना है। इस तरह आप दिखाई डायरेक्ट करोगे तो बैंजो में बैठेगा नहीं ठीक से, ठीक है। तो ये परफेक्ट वायरिंग है और वायरिंग करते टाइम आपको ये ध्यान में रखना है। और ये जो वायरिंग है ये अभी के जो पिकअप बनते हैं इसमें परफेक्ट काम करता है। आप कोई पुराना वाला पिकअप लोगे या कोई जो बनाने का तरीका पुराना होगा उस टाइप का पिकअप लोगे तो शायद ये वायरिंग सही से काम नहीं कर पाएगा। तो पिकअप जैसे जैसे बदलते गया उस तरह से उसका वायरिंग भी चेंज होते गया। तो अभी के जो मॉडर्न पिकअप बनते हैं उसमें ही इस तरह का वायरिंग एकदम परफेक्ट होता है। आपका बैंजो ना तो humming करेगा और ना ही स्पार्किंग करेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में जो जानकारी दिखाई है उससे आप घर बैठे आपके बैंजो का परफेक्ट वायरिंग कर सकते हो। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि साठ हजार सब्सक्राइबर पूरे होने के बाद हम डबल पिकअप जो गिटार पिकअप लगाया जाता है उसका भी वायरिंग आपको दिखाएंगे। लेकिन साठ हजार सब्सक्राइबर हमारे पूरे होने चाहिए, इसलिए आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.